हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे टेंस के ट्रांसलेशन पार्ट टू के बारे में। इसमें हम और सेंटेंसों की प्रैक्टिस करेंगे और अपने जो टेंस को हमने पढ़ा है उसको देखेंगे कि हमें अभी भी कितना समझ में आया है या फिर हमें और कुछ सीखने की, चेंजेस करने की आवश्यकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको प्रत्येक सेंटेंस को आप स्वयं बना के देखिएगा। आपको पाँच सेकंड दिए जाएंगे। पाँच सेकंड के बाद अगर आप नहीं बना पाते हैं तो हम बनाएंगे। तो पहला सेंटेंस है हमारा, कल बारिश होगी। कल बारिश होगी, बनाइए क्या बनेगा? कल बारिश होगी। चलिए, कल बारिश होगी का बनेगा। देखो, बारिश के लिए हम सब्जेक्ट यूज करते हैं इट, तो it will be rain tomorrow. क्या है बना हमने, क्या किया? कल बारिश होगी। Future simple sorry future tense का सेंटेंस है कि कल बारिश होगी, कल बारिश होगी। <clears throat> तो सबसे पहले बारिश के लिए हम सब्जेक्ट यूज करते हैं इट, और इट के साथ हम यूज करते हैं will be का। क्यों? क्योंकि आई और we subject के साथ शैल बी का यूज करते हैं, बाकी सभी जो भी सब्जेक्ट होते हैं, अदर सब्जेक्ट होते हैं, उनके साथ यूज करते हैं will be का। तो इट के साथ आ जाएगा will be. बारिश को बोलेंगे रेन, तो it will be rain. कब होगी? कल होगी, टुमारो। अगला, रमा, रमा आम खाती है, बनाइए क्या बनेगा? रमा आम खाती है। चलिए, रमा आम खाती है, तो रमा को लिखेंगे रमा, रमा, रमा। खाने की वर्ब होती है eat, simple simple present tense है ईट, लेकिन सिंपल प्रेजेंट टेंस में हमने देखा है वर्ब की first form plus S E S I S आता है, तो यहां पे खाने के लिए जाएगा एस। रमा ईट्स, क्या खा रही है? आम, तो मैंगो। ये जो सेंटेंस है ये आपके जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की एग्जाम होती है उससे लिए हुए सेंटेंस हैं। तो आप प्रैक्टिस करिए, बनाइए, नहीं आता है हम सहायता करेंगे। और हमें पता है अगर आपने हमारे पहले दिन के क्लासेस से अगर वीडियो देखे हैं, क्लासेस ली हैं, पढ़ा है, समझा है, तो आप आसानी से बना सकते हैं। कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ही आसान चीज़ें हैं। तो क्या बनेगा? रमा आम, आम खाती है, रमा ईट्स मैंगो। कल रविवार था, बनाइए क्या बनेगा? कल रविवार था, क्या बनेगा? कल रविवार था।
चलिए, कल रविवार था, सब्जेक्ट नहीं है इसमें तो सब्जेक्ट बोलेंगे इट. पास का टेंस है, पास्ट टेंस का सेंटेंस है, तो it was Sunday, it was Sunday कल, yesterday, it was Sunday yesterday, कल रविवार था, it was sunday yesterday. हम सब साथ में खेलते हैं, बनाइए क्या बनेगा? हम सब साथ में खेलते हैं, क्या बनेगा? सबसे पहले हम सब, तो हमको बोलेंगे वी, हम सब साथ में खेलते हैं, we play together. हम सबके लिए बोलेंगे गैदर, खेलने की वर्ब होती है प्ले, हम, तो हम सब साथ में खेलते हैं, हम सबके लिए आ जाएगा, हम सबके लिए जाएगा वी, खेलने की वर्ब होती है प्ले, साथ में together, we play together. Shyam कल मेरे घर आएगा, क्या बनेगा इस सेंटेंस का बना के बताइए। श्याम कल मेरे घर आएगा, क्या बनेगा? श्याम कल मेरे घर आएगा। तो सबसे पहले सबसे पहले पहचानते हैं कि सिंपल फ्यूचर टेंस है, तो Shyam will be, sorry, Shyam will come to my home tomorrow, कल आएगा। Shyam will come to my home tomorrow. अगला, गौरव मेला देखने गया था, गौरव मेला देखने गया था, बनाइए क्या बनेगा? गौरव मेला देखने गया था। चलिए, तो गौरव मेला देखने गया था, कि कौन सा टेंस है? Past perfect tense. तो Gaurav had gone to see, Gaurav मेला देखने गया था, Gaurav Gaurav had gone to see fair, Gaurav मेला देखने गया था, गौरव हैड गॉन टू, पर इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ कभी फर्स्ट फॉर्म नहीं आती, इसमें लगेगा आईएनजी। सिंह, मेले को बोलते हैं फेयर, ठीक है, क्या बनेगा? गौरव मेला देखने गया था, Gaurav had gone to sing fair. अगला सेंटेंस है मैं स्कूल जाता हूं, क्या बनेगा? बड़ा आसान सेंटेंस है, बना सकते हैं, बनाइए। मैं स्कूल जाता हूं, क्या बनेगा? तो आई go to school, I go to school, मैं स्कूल जाता हूं, आई गो टू स्कूल। दादाजी मेरे लिए मिठाई लाते हैं, दादाजी मेरे लिए मिठाई लाते हैं। बनाइए इसका क्या बनेगा, जल्दी जल्दी बनाइए फटाफट फास्ट। बहुत सारे सेंटेंस हैं, ये पार्ट टू है टेन्स ट्रांसलेशन का। ऐसे एक दो अभी दो तीन और फिर अभी अभी हम हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट कर रहे हैं, देन हम इंग्लिश टू इंग्लिश ट्रांसलेट करेंगे, क्योंकि ये जो सेंटेंसेस हैं ये आपके एग्जाम्स में पूछे हुए सेंटेंसेस हैं। तो हमने क्या किया है, सारे पेपर्स को, जितने भी ओल्ड पेपर्स हैं उन सारे ओल्ड पेपर्स में से आपके लिए ये क्वेश्चंस, ये जो सेंटेंसेस हैं वो निकाले हैं, ताकि आप लोगों के लिए इजी रहें, सारी चीज़ें एक ही जगह से आप आसानी से मिल जाएं और आप उनको कर सकें। ठीक है, तो अगला है दादाजी मेरे लिए मिठाई लाए लाते थे। बनाया तो दादाजी मेरे लिए मिठाई लाते थे, रेगुलर पास्ट टेंस की बात कर रहा है, सिंपल पास्ट टेंस की। तो दादाजी, द ग्रैंडफादर ब्रिंग, लाने के बाद होती है ब्रिंग, ब्रिंग का सेकंड फ्रॉम ब्रोट, दादाजी ब्रोट, मिठाई को बोलेंगे स्वीट्स, स्वीट। अगर मिठाई लाते थे एक, the grandfather brought sweet, sweets for me, for me, दादाजी मेरे लिए मिठाई लाते थे, the grandfather brought sweets for me. पापा आज बाजार जाएंगे, क्या बनेगा? पापा आज बाजार जाएंगे, पापा आज बाजार जाएंगे, क्या बनेगा? सभी के पापा जाते हैं, आपके भी जाएंगे। जल्दी से बनाओ, क्या बनेगा? पापा आज बाजार जाएंगे, तो पापा, फादर विल बाजार जाएंगे, father will go to market today, father will go to market today. मैं गाना गाता हूं, क्या बनेगा? मैं गाना गाता हूं, जल्दी बनाइए, क्या बनेगा? बनाइए फटाफट जल्दी फास्ट। मैं गाना गाता हूं, I sing a song, I sing a song, मैं गाना गाता हूं। कल मैं नाना के घर जाऊंगा, क्या बनेगा इसका? कल मैं नाना के घर जाऊंगा, तो कल मैं नाना के घर जाऊंगा। I shall go to grandfather's home. कब जाऊंगा? कल। कल को बोलेंगे टुमारो। अगला, रेलगाड़ी चली गई, रेलगाड़ी चली गई, the train, the train departed, the train departed, रेलगाड़ी चली गई। एक तो इस प्रकार से बना सकते हैं, दूसरा सेंटेंस बन सकता है the train has departed. Both way we can write रेलगाड़ी चली गई, दोनों प्रकार से बना सकते हैं। अगला, हम कल बाजार जाएंगे, हम कल बाजार जाएंगे, क्या बनेगा? हम कल बाजार जाएंगे, तो हम कल बाजार जाएंगे, we, we shall go to market tomorrow. शनिवार को मां खीर बनाएगी। क्या बात है, अभी तो चीले और भजिए का समय चल रहा है, पर हमें खीर खानी है। चलिए ठीक है, तो शनिवार को मां खीर बनाएगी, क्या बनेगा? शनिवार को मां खीर बनाएगी, तो mother, mother will make rice pudding. खीर को बोलते हैं राइस पुडिंग। कब? शनिवार को। एट, शनिवार को बोलेंगे सैटरडे। तो शनिवार को मां खीर बनाएगी, mother will make rice pudding at Saturday. And the last sentence is your homework. You have to make it and draw in the comment section box so that we can understand that you understood well the tense part, uh, tense portion. These are today class. I hope you understood well. These are some sentences and these the translation in English of these sentences. So how can we do practice? Let's, let's do practice with me. कल बारिश होगी, it will be rain tomorrow. कल बारिश होगी, it will be rain tomorrow. Rama आम खाती है, Ramaa eats mango. कल रविवार था, it was sunday yesterday. If you are new on our YouTube channel, please subscribe our YouTube channel so that you can get the new upcoming videos and more understandings about the English. You can learn conceptually about English. So Please connect with us. And these are your today's some sentences. You will do practice, you will understand, and we will meet in the next video. Okay, so be happy, healthy and keep yourself safe. Jai Hind, Vande Mataram.